हलो फ्रेंड्स गूड इवनिंग वेलकम तो माई चैनल आल जॉब नोटिफिकेशन फ्रेंड्स यूपीएसी आई एफेस का जो नोटिफिकेशन है वो आउट हो चुका है तो देखते हैं क्या-क्या इसमें वकेंसी निकली हैं कितनी निकली हैं यह है इंडियन फॉरेस्ट सर्विस रिक्रूटमेंट ठीक है वन टोटल जो वकेंसी है इसमें वो 151 है ठीक है 151 है और जो फी है फीमेल SCST या फिर PWBD कैंडिडेट के लिए वो 0 है मतला निल और जो अधर्स हैं उनके लिए 100 रूपीज है ठीक है आज दो फेब्रोरी को इसका जो अपलाए डेट स्टार्ट हो चुका है ठीक है और लास्ट इट इसका 22 अफेब्रोरी है तो जो भी इंट्रेस्टेट कैंडिडेट है वो फिल कर सकते हैं यह फॉर्म minimum age इसमें 21 years है maximum 32 और देखते हैं यहां पे इसका official notification हां तो फ्रेंड्स यह इसमें देखते हैं कि है कि इसमें education qualification मंगा है all candidates are required to carefully read the rule of Indian foreign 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 service examination negative marking भी है इसमें है ना candidate should note that there will be negative marking for wrong answers and for both writing and marking answer in the omr sheet must use black ball pen use करना है आपको only ठीक है तो blue ball pen देखे नहीं आपको black ब्लेक बॉल पेन चाहिए ब्लेक बॉल पेन तो और बाकी समें के लिखा है डू नोट यूज पैंसिल और इंक पैन मूबाइल फोन बेंड है यह देखो सेंटर कहां कहां पे इस पे अगरतला आगरा जमेर एहमदाबाद चंडिगार्ड बिलासपूर शिम्ला ठीक है एस पी वालों के लिए शिम्ला यह सेंटर बाकी आप लोग अपने अपने कन्विनेंट की जो कन्विनेंट कन्विनेंस के अकॉर्डिंग भर सकते हैं सेंटर है ठीक है एलिजिबिलिटी देखते हैं क्या क्या लिखा हो इसमें एज लिमिट का थो मैं पता लग गया हाँ मिनिमम जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो क्या चाहिए एक कैंडिडेट मस्ट होल अब बैचलर डिग्री चाहिए विद अट लीस्ट वन आफ तो सब्जेक्ट नेमली अनिमल हस्बेंटरी एंड वेटरिनरी साइंस बोटनी, केमिस्ट्री, जोलोजी, मैथेमेटिक्स, फिजिक्स, स्टेटिस्टिक्स, अन दूलोजी और बैचलर डिग्री इन अग्रिकल्चर या फिर फोरेस्ट्री में या फिर इंजिनिरिंग इन अफ अनी अफ ते उनिवर बाकी नंबर ओफ अटेंप्स इसमें बोला है, एवरी केंडिडेट अपेरिंग एड एग्जामिनेशन हूँ इस अधर्वाइस एलिजबल श्याल भी पर्मिट्टिट सिक्स अटेंप्स अट दे एग्जामिनेशन में मेडिकल और फिजिकल केंडिडेट मस्ट भी फिजिकली फिट होना चाहिए अकॉर्डिंग तो फिजिकल स्टेंडर्ड ठीके तो यह आप लोग देख लिजिए का इनका क्या क्या मेडिकल रिक्वार्मेंट है ठीक है यह ओप्शनल सब्जेक्ट सेंग जो एग्रिकल्चर फिर एग्रिकल्चर इंजिनेरिंग के लिए अनिमल हस्बेंडरी बॉटनी केमिस्ट्री एंड कैमिकल इंजिनेरिंग के लिए सिविल इंजिनेरिंग और फोरेस्ट्री जोलोजी के लिए पेपर आप देख सकते हैं सेक्शन क्या क्या सब्जेक्ट हैं इसमें मेकैनिकल इंजिनेरिंग जोलोजी ओके तो आप फोर्म भर सकते हैं जो वेबसेट है फ्रीजॉबलर डॉट कॉम वहां से भी आप सर्च कर सकते हैं या फिर डिरेक्ट आप गूगल में सर्च कर लिजे यूपीसी आएफस नोटिफिकेशन 2022 वहां से भी आप लोग अप्लाइ कर सकते हैं ठीके फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया हैं और शियर कीजिए ताकि जो भी कैंडिडेट्स इंटरस्टेड हैं वो इस फॉर्म को फिल कर पाएं ठीके और जितना मतलब टाइमली आप लोग भर सकते हैं फॉर्म उतना भर लीजिए क्यूंकि लास्ट में ऐसा होता है बहुत बार की साइट कई बार हैंग हो जाती है सर्वर डाउन हो जाता है ठीके सो उस वज़े से टाइमली अपना अच्छे से नोटिफिकेशन रीड करके आप एलिजिबल हो या नहीं हो वो देखके फिर फॉर्म फिल करिए ठीके और बाकी आज नायवत्य सिल्दार का भी लास्टेट थ था है न क्यूंकि पहले एक्स्टेंड कर दिया था उसका डेट पांच फेबरोरी तक तो बारा बज़े तक था इथिंग दिन सुबा वलाव सुबा के बारा बज़े तक था सो विश्यू आल गुड़ लग एंड हैव नाइस टे